Hello friends, Khushi knitting creation में आपका स्वागत है। देखिए फ्रेंड्स, आज हम ये हाफ जैकेट लेकर आए हैं और देखिए इसमें कितना प्यारा हमने पैटर्न डाला है और बनाना बहुत ही आसान है। और देखिए इसमें हमने butterfly पैटर्न डालकर बनाया है और देखिए दोनों साइड से हमने इसमें सेम ही पैटर्न डाला है और इसे हमने तीन पार्ट में बनाया है। बैक का पार्ट हमने अलग बनाया है और फ्रंट के दोनों पार्ट अलग बनाए हैं। और देखिए कितनी प्यारा हमारा ये पैटर्न बना हुआ है, इसमें ये butterfly है और वी का हमने इसमें देखिए नेक बनाया है। देखिए कितना प्यारा हमारा ये बना हुआ है। उम्मीद है फ्रेंड्स आपको ये पसंद आएगा। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। देखिए बैक का पार्ट हमने बना लिया है और इसमें देखिए इस तरह से हमने ये पैटर्न बनाया है। और ये पैटर्न देखिए हमारा जो ये इतना पैटर्न है ये हमारा सात डबल क्रोशिया में जाकर बनता है। और तीन हम ये काउंट करेंगे यहाँ से यहाँ तक, तो टोटल हमारे यहाँ पर दस बने हैं। और दस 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 के पेयर में हमने ये पैटर्न डाला है। और देखिए यहाँ से हम इसे देखेंगे तो दो डबल क्रोशिया हमने यहाँ पर बनाया है और फिर हमने यहाँ पर देखिए एक, दो, तीन, तीन चेन छोड़ी है और फोर्थ चेन में हमने यहाँ पर ये पैटर्न डाला है। फिर से हमने तीन चेन छोड़ी है और तीन चेन हमने गैपिंग के लिए ली है और फिर से हमने यहाँ पर तीन चेन बनाई है। इस तरह से बनाते हुए हमने ये पैटर्न डाला है। और इसमें देखिए एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, नौ हमने इसमें पैटर्न डालकर बनाए हैं। और हमने यहाँ पर अगर हम लेंथ में काउंट करेंगे तो एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह, पंद्रह, सोलह, सत्रह, सत्रह पैटर्न डालकर हमने इसकी लेंथ रखी है। और ये सोलह इंच ये हमारी लंबाई है इसकी। अगर हम इसे इस तरह से नापेंगे तो सोलह इंच बनेगी। और ये चेस्ट साइज़ भी सोलह, देखिए ये हमने थर्टी टू चेस्ट साइज़ का बनाया है। और अगर इसे हम डालेंगे, डालने के बाद वूल थोड़ा सा खिंचता है और खिंचने से ये थर्टी फोर और थर्टी सिक्स को भी आराम से आ जाएगा। और अगर आपको इसमें और बड़ा साइज़ बनाना है तो बड़े साइज़ के लिए हम क्या करेंगे, इसमें दस डबल क्रोशिया और बढ़ाते हुए जाएंगे, जिससे हमारे ये पैटर्न भी बढ़ जाएंगे। यहाँ पर हमने नौ पैटर्न डाले हैं, एक पैटर्न और डालेंगे तो ये हमारे दस हो जाएंगे। और फ्रंट में भी हम पाँच एक साइड में लेंगे पैटर्न। देखिए एक, दो, तीन, चार, पाँच, ये पांच पैटर्न हम फ्रंट में बनाएंगे और पांच ही दूसरे फ्रंट में बनाएंगे। तो इस तरह से ये हमारे बनकर कंप्लीट होंगे। और ये थर्टी सिक्स, थर्टी एट को आराम से आ जाएगा। तो इस तरह से बनाते हुए आप चाहे कितना भी बड़ा साइज़ बनाए, उसमें हम दस दस के पेयर बढ़ाते हुए जाएँगे, जिससे हमारा ये पैटर्न बनेगा। तो चलिए अब हम इसमें पैटर्न बनाना सीखते हैं कि किस तरह से बनाएँगे। ये पैटर्न मैं आपको फ्रंट के पार्ट में बनाना सिखाऊँगी कि ये पैटर्न किस तरह से बनेगा और दोनों पार्ट में ये एडजस्ट भी किस तरह से होगा। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। देखिए, हम बैक के पार्ट में यहाँ पर काउंट करेंगे तो यहाँ पर हमने 94 चेन से इसकी स्टार्टिंग की थी। देखिए, यहाँ से हम काउंट करेंगे तो सात हमारे पास ये थे और तीन ये तो टोटल दस हो गए और फिर दस यहाँ तक बीस, फिर तीस, चालीस, पचास, साठ, सत्तर, अस्सी और एक ये नब्बे। नब्बे हो गए हैं हमारे और दो हमारे ये एक, दो दो यहाँ के चार तो ये 94 हमने बनाए हैं 93 हमने चेन ली थी, एक हमने इसमें एक्स्ट्रा चेन बनाया, वो थ्री की चेन बनाते हैं तो ये 94 हमारी हो गई है। देखिए ये हमने फ्रंट के पार्ट के लिए अपना ये बनाकर कंप्लीट किया है। इसमें हमने 48 डबल क्रोशिया बनाया है, जिसमें हमने 47 चेन ली थी। एक हमने यहाँ पर देखिए जो हम थ्री की चेन बनाते हैं और जब हमने हर एक चेन में डबल क्रोशिया बनाया तो हमारे पास यहाँ पर 48 डबल क्रोशिया बनकर आया है। अब हम इसमें 48 डबल क्रोशिया में अपना पैटर्न डालेंगे। तो देखिए यहाँ पर हमने नौ पैटर्न बनाए हैं और नौ में हम एक, दो, तीन, चार, ये चार डबल क्रो, ये चार पैटर्न तो हम अपने फ्रंट के पार्ट के लिए रखेंगे। और इसमें देखिए एक, दो, तीन, चार, चार ये हमारे लेफ़्ट पार्ट के हो गए, चार हमारे ये राइट साइड के हो गए। जो ये हमारे बीच का बचा हुआ है पैटर्न, यहाँ पर हम अपनी बटन पट्टी बनाएँगे और जिससे हम इस तो जिससे ये हमारा कवर हो जाएगा। और अब हम इसमें देखिए यहाँ पर एक, दो, तीन, चार पैटर्न है तो हमारे पास ये फोर्टी हो गए और दो हमारे ये तो फोर्टी टू और सात हम ये जो हम बटन पट्टी के बनाएँगे। बटन पट्टी आपको कितनी बड़ी बनानी है या कितनी छोटी बनानी है ये आप अपने हिसाब से बनाइएगा। तो सात हम यहाँ पर लेंगे तो ये टोटल हमारे पास फोर्टी नाइन डबल क्रोशिया बनकर आएगा। तो यहाँ पर हमने ये forty seven dub chain forty eight chain बनाई है और इस पर हम अब पैटर्न डालना स्टार्ट करेंगे। तो देखिए किस तरह से पैटर्न हमारा रॉन्ग साइड से डलेगा तो बनाते हैं। पहले हम यहाँ पर एक, दो, तीन चेन ली है, धागा लेंगे और इसे हम टर्न करेंगे। पहले हम इसमें लेफ़्ट का पार्ट बनाएँगे। तो यहाँ पर पहले हम बटन पट्टी बना लेते हैं। तो एक हमने ये डबल क्रोशिया बना लिया, अब हम यहाँ पर नहीं बनाएँगे और यहाँ पर बनाएँगे। तो ये हमारे पास देखिए दो हो गए, फिर से बनाएँगे तीन, चार, पाँच, छ, सात। देखिए ये सात डबल क्रोशिया हमने बना लिया है। अब हम इस पर तीन चेन बनाएंगे, एक दो तीन। धागा लेंगे, एक चेन छोड़ी, दो तीन चेन छोड़ेंगे और फोर्थ चेन के अंदर हम डबल क्रोशिया बनाएंगे। तो ये देखिए हमने यहाँ पर डबल क्रोशिया बनाया है। अब हम यहाँ पर दो चेन बनाएंगे और धागा लेकर फिर से हम यहीं पर डबल क्रोशिया बनाएंगे। तो ये देखिए हमारी एक तरह से वी बनकर आई है इस तरह से। अब फिर से एक दो तीन चेन बनाई हमने, धागा लेंगे, एक दो तीन चेन छोड़ेंगे और फोर्थ चेन में हम डबल क्रोशिया बनाएंगे। एक बार बनाया, फिर से बनाएंगे दो तीन। देखिए ये तीन हमने बना लिया है। अब फिर से एक दो तीन धागा लेंगे और एक दो तीन चेन छोड़ेंगे और फोर्थ चेन में हम डबल क्रोशिया बनाएंगे। फिर से दो चेन लेंगे और फिर हम यहाँ पर डबल क्रोशिया बनाएंगे। तो ये देखिए हमने वी बनाई है, एक दो तीन और एक दो तीन चेन छोड़ेंगे और फोर्थ चेन में हम डबल क्रोशिया बनाएंगे। फिर से डबल क्रोशिया बनाएंगे। ये तीन हमने डबल क्रोशिया बना लिया है। एक दो तीन चेन बनाई है। नीचे से हम तीन चेन छोड़ेंगे और फोर्थ चेन के अंदर हम फिर से वी बनाएंगे। वन डबल क्रोशिया, दो चेन और वन डबल क्रोशिया। फिर से एक दो तीन और एक दो तीन चेन छोड़ेंगे और फोर्थ चेन में हम डबल क्रोशिया बनाएंगे। देखिए इस तरह से एक बार बनाया, फिर से बनाएंगे दो, फिर से बनाएंगे तीन, तीन डबल क्रोशिया हो गया। एक दो तीन और हम एक दो तीन चेन छोड़ेंगे और फोर्थ चेन में हम यहाँ पर डबल क्रोशिया बनाएंगे। एक बार बनाया, एक दो चेन ली है, फिर से हम यहाँ पर डबल क्रोशिया बनाएंगे। एक दो तीन चेन लेंगे, एक दो तीन चेन छोड़ेंगे और लास्ट में हम यहाँ पर डबल क्रोशिया बनाएंगे, एक और दो। देखिए इस तरह से हमने ये बना लिया है। और अब हमारे पास देखिए ये चार पैटर्न आए हैं, एक दो तीन चार, और एंड में भी हमारे पास यहाँ पर दो आए हैं और दो ही हमारे यहाँ पर थे। तो देखिए इस तरह से बनकर आए हैं ये। अब हमारे यहाँ पर रखेंगे और इस तरह से देखिए ये पैटर्न के ऊपर हमारा पैटर्न आ गया है। और ये जो हमने एक्स्ट्रा बनाए थे तो यहाँ पर ये देखिए इस तरह से हमारी ये सात डबल क्रोशिया की ये बटन पट्टी आई है। तो बिल्कुल परफेक्ट बना है हमारा। और अब हम इसमें फिर से तीन चेन बनाएंगे, एक दो तीन। इसे हम धागा लेकर टर्न करेंगे और फिर डबल क्रोशिया के ऊपर हम डबल क्रोशिया बनाएंगे। दो हो गए, और अब फिर से हम धागा लेंगे, चेन नहीं बनाएंगे, कोई भी चेन नहीं बनानी है, धागा लेंगे और जो ये वाला भाग है यहाँ पर हम इस डबल क्रोशिया के ऊपर बनाएंगे। धागा लिया, देखिए ये हमने धागा लिया और ये हमारा, ये देखिए ये डबल क्रोशिया इस पर बनाएंगे। एक बार धागा लिया, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात। देखिए हमने यहाँ पर सात बार धागा लिया है। अब हम इसे दो दो के पेयर में कम करेंगे। देखिए जैसे ये दो धागे हैं, पहले इन्हें हम दो धागों में से निकाल लेंगे। देखिए ये वाले दो धागों में से हमने इसे इस तरह से निकाला। फिर हम इस धागे को बनाएंगे, देखिए इस तरह से, और बनाते हुए हम फिर से इन्हें दो धागों के साथ कंप्लीट करेंगे। दो में से निकाला, फिर से धागा लेकर हम इन्हें दो धागों में से निकालेंगे, फिर से धागा लेंगे और दो धागों में से निकालेंगे। इस तरह से हम ये सात बार बनाएंगे। ये देखिए एक, दो, तीन, चार, पाँच बन गए। पाँच बार हमने बना लिया है और अब ये हमारा छः हो गया। अब हमारे पास ये तीन धागे बचे हैं, इन तीनों को हम एक साथ कंप्लीट करेंगे तो ये हमने सात बार कम किया है। देखिए यहाँ से हम देखेंगे, एक हमने यहाँ पे कम किया था, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः और तीन हमने धागों का लास्ट में एक किया, तो ये टोटल हमारे पास सात हो गए हैं। अब हम इसे देखिए इस तरह से लेंगे, ये हमारी हाफ butterfly बन गई है। अब धागा लेंगे और जो यहाँ पर हमने ये दो चेन बनाई थी, यहाँ पर हम तीन बार डबल क्रोशिया बनाएंगे। एक, फिर से बनाएंगे दो, फिर से बनाएंगे तीन। ये तीन बार हमने डबल क्रोशिया बनाया है। अब हम इसमें एक चेन की गैपिंग लेंगे और फिर धागा लेकर फिर से हम यहाँ पर तीन बार बनाएंगे। एक बार बनाया, दो, फिर से बनाएंगे तीन। ये हमने देखिए तीन बार डबल क्रोशिया यानी छः डबल क्रोशिया की हमने कली बनाई है। तीन डबल क्रोशिया हमने यहाँ पर बनाया है, एक चेन ली है और फिर हमने तीन डबल क्रोशिया बनाया है। फिर से अब हम यहाँ पर धागा लेंगे और देखिए यहाँ पर ये जो बचा हुआ डबल क्रोशिया है यहाँ पर बनाएंगे तो एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात। देखिए सात बार हमने ले लिया है। अब फिर से हम दो दो धागे बनाएंगे। दो धागों में से बनाया, फिर से हमने दो धागों में से बनाया, फिर हम इसे दो धागों में से बनाएंगे। ये तीन बार हमने बना लिया है। अब ये हमारा चार बार हो गया, पाँच, छः। देखिए छः बार हमने बना लिया है। अब फिर से हमारे पास ये तीन बचे हैं, इन तीनों को हम एक साथ कंप्लीट करेंगे इस तरह से। देखिए ये हमारी एक butterfly बन गई है। अब फिर से धागा लेंगे, कोई भी चेन नहीं बनाएंगे और यहाँ पर हम डबल क्रोशिया, ये हमारे तीन डबल क्रोशिया हैं तो इन्हें बनाएंगे एक, दो, तीन। तीन हमने बना लिया है। अब फिर से धागा लेंगे और फिर हम यहाँ पर देखिए बनाएंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात। सात बार हो गया धागा हमारा। फिर दो दो बनाएंगे। एक बार बनाया, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात। सात हो गए। फिर हम यहाँ पर छः डबल क्रोशिया की कली बनाएंगे। एक, दो, तीन, एक चेन की गैपिंग लेंगे, फिर से हम तीन डबल क्रोशिया, एक, दो, तीन। अब फिर से यहाँ पर बनाएंगे। धागा लिया है हमने, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात। सात बार लिया है। फिर हम इन्हें दो दो करके कंप्लीट करेंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ और एक ये सात हो गया कंप्लीट हमारा। फिर से बनाएंगे और यहाँ पर हम तीन डबल क्रोशिया बना लेते हैं। एक, दो, तीन। देखिए इस तरह से, इस तरह से बनाते हुए हम ये दो और butterfly अपने बना लेते हैं। देखिए रो हमारी बनकर कंप्लीट हो चुकी है और ये हमने देखिए butterfly बना लिया है और ये सात डबल क्रोशिया हमने बनाने के बाद और साथ ही हमने रॉन्ग साइड से भी बना लिए हैं। अब हम इसमें देखिए एक बार और ये डिज़ाइन डालना सीखेंगे कि किस तरह से बनेगा। तो इसके लिए देखिए यहाँ पर हम पहले तीन चेन बनाएंगे, एक, दो, तीन, तीन चेन बनाई है और यहाँ पर देखिए हमने ये जो वन चेन की गैपिंग ली थी यहाँ पर हम डबल क्रोशिया बनाएंगे। ये हमने एक डबल क्रोशिया बनाया और हम यहाँ पर फिर से दो चेन लेंगे। रॉन्ग साइड में हमारा वही वी वी के पैटर्न बनेंगे और राइट साइड में हम इसमें butterfly बनाएंगे। और फिर से तीन चेन बनाएंगे और फिर हम यहाँ पर ये जो तीन डबल क्रोशिया दिखाई दे रहा है यहाँ पर हम तीन डबल क्रोशिया बनाएंगे। एक, दो, तीन, फिर से तीन चेन और फिर हम यहाँ पर डबल क्रोशिया, इस तरह से डबल क्रोशिया बनाया। एक, दो, तीन चेन लेंगे और डबल क्रोशिया बनाएंगे। फिर से एक, दो, तीन चेन लेंगे और यहाँ पर हम तीन डबल क्रोशिया बनाएंगे। तो इस तरह से बनाते हुए हम ये रो कंप्लीट करेंगे।
देखिए जैसे हमने ये वी बनाई है वैसे बनाते हुए हम ये रो कंप्लीट कर लेते हैं। देखिए रो हमारी बनकर कंप्लीट हो चुकी है और लास्ट में हमने ये दो डबल क्रोशिया बनाया है। अब फिर से हम तीन चेन बनाएंगे और टर्न करेंगे और यहाँ पर हम वन डबल क्रोशिया बनाएंगे। देखिए इस तरह से अब हम धागा लेंगे, कोई भी चेन नहीं बनाएंगे और इस डबल क्रोशिया के ऊपर हम सात बार धागा लेंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात। सात बार हो गया। अब हम इसमें एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः और एक ये सात हो गया। अब फिर से हम इसमें धागा लेंगे और यहाँ पर हम छः डबल क्रोशिया की कली बनाएंगे। एक, दो, तीन, तीन डबल क्रोशिया हो गया है। एक चेन लेंगे और फिर से हम यहाँ पर तीन बार डबल क्रोशिया बनाएंगे। एक, दो, तीन, तीन बार हो गया। धागा लेंगे और यहाँ पर हम फिर से कली बनाएंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात। कंप्लीट करेंगे। दो दो धागों से एक बार किया, दो, फिर से तीन, चार, पाँच, छः, सात, एक साथ किया। अब धागा लेंगे और यहाँ पर हम तीन डबल क्रोशिया। देखिए इस तरह फिर से हम इसी तरह से बनाते हुए अपनी ये रो कंप्लीट करेंगे। देखिए रो हमारी बनकर कंप्लीट हो चुकी है और देखिए इस तरह से हमारे ये पैटर्न बने हैं। अब देखिए यहाँ पर हमारा लेफ़्ट पार्ट बनकर कंप्लीट हो चुका है और अब हम इसमें राइट पार्ट बनाएंगे। तो देखिए किस तरह से, देखिए राइट पार्ट की भी हमने ये चेन बनाकर कंप्लीट की हुई है और अब हम इसमें किस तरह से स्टार्टिंग करेंगे। तो देखिए यहाँ पर हम तीन चेन बनाएंगे, एक, दो, तीन चेन बनाई, टर्न करेंगे। और जब हमने लेफ़्ट पार्ट में बनाई थी तो पहले हमने यहाँ पर ये बटन पट्टी बनाई थी, इस बार हम यहाँ से स्टार्टिंग करेंगे। तो पहले हम यहाँ पर दो डबल क्रोशिया बनाएंगे। तो ये दो डबल क्रोशिया बना लिया है। एक, दो, तीन चेन लेंगे और फिर से तीन चेन नीचे छोड़ेंगे और फोर्थ चेन में हम डबल क्रोशिया बनाएंगे। एक बार बनाया, एक, दो, तीन चेन लेंगे और फिर से हम यहाँ पर डबल क्रोशिया, ये वी बन गई हमारी। सॉरी, यहाँ पर हमने दो चेन लेनी है।
यहाँ पर हमने तीन चेन ली है, दो चेन लेनी है, धागा लेंगे और यहाँ पर हम डबल क्रोशिया बनाएँगे। एक, दो, तीन चेन लेंगे, तीन चेन हम नीचे से छोड़ेंगे, एक, दो, तीन और फोर्थ चेन में हम डबल क्रोशिया बनाएँगे। तीन बार बनाना है हमें, ये दो और ये तीन, फिर से एक, दो, तीन, तीन बनाए, एक, दो, तीन और फोर्थ चेन में हम डबल क्रोशिया बनाएंगे। इस तरह से एक, दो चेन लेंगे और फिर से हम यहाँ पर डबल क्रोशिया बनाएंगे। एक, दो, तीन, एक, दो, तीन चेन छोड़ेंगे और फोर्थ चेन में हम डबल क्रोशिया, फिर से डबल क्रोशिया, डबल क्रोशिया तीन हो गए, एक, दो, तीन और यहाँ पर हम एक, दो, तीन और फोर्थ चेन में हम डबल क्रोशिया, एक, दो और फिर से हम डबल क्रोशिया, एक, दो, तीन, एक, दो, तीन में छोड़ेंगे और फोर्थ में हम यहाँ पर डबल क्रोशिया, एक, यहाँ पर दो, तीन, एक, दो, तीन। यहाँ पर हमारी तीन पैटर्न डल गए हैं। एक, दो, तीन और फोर्थ में हम एक, दो, फिर से यहाँ पर डबल क्रोशिया, एक, दो, तीन और नीचे से एक, दो, तीन चेन छोड़ेंगे और फोर्थ चेन में हम डबल क्रोशिया बनाएंगे। और यहाँ पर ये देखिए हमारे पास सात डबल क्रोशिया बचा है, इनके ऊपर हम हर एक चेन के अंदर एक एक डबल क्रोशिया बना लेंगे। देखिए ये सात डबल क्रोशिया हमने बना लिया है। फिर से तीन चेन बनाएंगे और टर्न करेंगे और ये सात डबल क्रोशिया के ऊपर हम सात डबल क्रोशिया बनाएंगे। अब देखिए यहाँ पर हम धागा लेंगे और फिर से हम यहाँ पर butterfly बनाएंगे, जैसे हमने सेकंड पार्ट में बनाई थी, फर्स्ट पार्ट में बनाई थी। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात। अब हम इन्हें दो दो करके कंप्लीट करेंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः और ये सात हो गया। अब फिर से यहाँ पर हम तीन डबल क्रोशिया बनाएंगे। एक, दो, तीन, एक चेन लेंगे और फिर से यहाँ पर हम तीन बनाएंगे। एक, दो, तीन। धागा लेंगे और फिर से हम यहाँ पर बनाएँगे सात बार। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात। अब फिर हम इन्हें दो दो करके कंप्लीट करेंगे। एक बार किया, दो, तीन, चार, पाँच, छ और अब हमारे पास ये दो धा, तीन धागे बचे, इनके एक साथ कंप्लीट करेंगे। तो इस तरह से ये हमारी butterfly बनी है और हम इस तरह से बनाते हुए अपना ये राउंड कंप्लीट करेंगे। ये देखिए इस तरह से। अब हम इसे देखिए यहाँ पर रखेंगे और इसे हम इसे बनाते हुए इसी तरह से कंप्लीट करेंगे और इसकी लेंथ कंप्लीट। देखिए ये हमारे बैक के पार्ट की हमने लेंथ बनाकर कंप्लीट की हुई है। इसमें मैं आपको आर्म होल की कटिंग करना सिखाऊंगी किस तरह से होगी। तो ये हमारे पास नौ है, तो नौ में हम एक यहाँ पर छोड़ देंगे, देखिए यहाँ पर, और एक हम यहाँ पर छोड़ेंगे। तो यहाँ पर हमने दो कम किए हैं, तो यहाँ पर हमारे पास ये सात पैटर्न बचेंगे। तो अब हम इन पर बनाएंगे। तो देखिए किस तरह से हम आर्म होल की कटिंग करेंगे। तो हम यहाँ पर तीन चेन बनाएंगे, पहले एक, दो, तीन, इसे हम टर्न करेंगे और ये जो दो एक डबल क्रोशिया है इस पर हम डबल क्रोशिया बनाएंगे। ये दो हो गए। अब देखिए यहाँ पर हमारे पास ये सात चेन बनाई थी हमने, सात चेन के ऊपर हमने ये पैटर्न बनाया था, तो उस पर बनाते हैं। एक बन गया, अब ये दो, तीन, चार, ये हर एक डबल क्रोशिया के ऊपर हम एक एक बना रहे हैं। चार हो गए, पाँच, छ, सात। देखिए ये सात चेन थी तो हमने इनके ऊपर एक एक डबल क्रोशिया बना लिया है, सात और एक ये आठ और तीन हमारे ये एक, दो, तीन। देखिए ये इस तरह से हमने हर एक चेन के अंदर एक एक डबल क्रोशिया बनाया है। तो दो हमारे ये दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, दस हमारे ये बने हैं और तीन हमारे ये डबल क्रोशिया। तो अब हम इसमें क्या करेंगे, हम ये सात डबल क्रोशिया स्किप कर देंगे, सॉरी दस, ये दस डबल क्रोशिया हम छोड़ देंगे और इन तीन डबल क्रोशिया से हम अपना आगे कंटिन्यू करेंगे। तो अब पहले हम ये पैटर्न बना लेते हैं। तो अब हम यहाँ पर तीन चेन बनाएंगे, एक, दो, तीन, धागा लेंगे और अब हम यहाँ पर वी बनाएंगे, क्योंकि हम रॉन्ग साइड है, रॉन्ग साइड में हमारी वी का पैटर्न आता है, तो हम यहाँ पर वी बनाएंगे, एक, दो, तीन और फिर ये तीन डबल क्रोशिया।
एक, दो, तीन। अब हम इसे इस तरह से बनाते हुए ये रो कंप्लीट करेंगे। देखिए बनाते हुए हम यहाँ पर इसकी दूसरी साइड में आ गए हैं और यहाँ पर हमने देखिए ये तीन डबल क्रोशिया बना लिया है। अब हम इसमें देखिए धागा लेंगे और ये देखिए ये हमने चेन दिखाई दे रही है, एक इसके अंदर डबल क्रोशिया बनाएंगे, एक बार बनाया, फिर नेक्स्ट चेन में जाएंगे दो, फिर नेक्स्ट चेन में जाएंगे तीन, फिर से नेक्स्ट चेन में। ये जो हमने वन चेन ली थी इस पर नहीं बनाएंगे, इसे हम स्किप करेंगे और फिर से बनाएंगे नेक्स्ट चेन में। ये देखिए ये हमने आठ डबल क्रोशिया बना लिया है। अब हम यहाँ पर ये देखिए आठ हो गया है। ये इन तीन को छोड़ेंगे, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, और दो हमारी ये चेन थी, लास्ट में दो डबल क्रोशिया थे, तो ये टोटल हमारे पास ये दस हो गए हैं। इस तरह से फिर से हम इसे टर्न करेंगे और देखिए अब हम यहाँ पर एक दो तीन चेन लेंगे और फिर से हम यहाँ पर डबल क्रोशिया एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस। देखिए इस तरह से बनाते हुए हम यहाँ पर आए हैं और देखिए यहाँ पर हमने जो ये बनाई है इससे भी हमारे एक पैटर्न और बढ़ गया है। तो यहाँ पर हमारे पास सत्रह थे, अब हमारे पास ये अट्ठारह पैटर्न आ जाएंगे। तो अट्ठारह पैटर्न की हमारी ये लेंथ बनेगी। तो अब हमने ये देखिए बना लिया है। इसी तरह से बनाते हुए हम यहाँ पर वी के ऊपर एक एक butterfly बनाएंगे और बनाते हुए हम यहाँ पर आएंगे और यहाँ पर आने के बाद फिर मैं आपको आगे बताऊंगी कैसे बनाना है। तो पहले हम ये एक रो बनाकर कंप्लीट कर लेते हैं। देखिए रो हमारी बनकर कंप्लीट हो चुकी है और देखिए ये इस तरह से आई है। अब हम इसमें तीन एक चेन बनाएंगे। देखिए यहाँ पर हमने एक चेन बनाई, इसे हम टर्न करेंगे और अब हम यहाँ पर देखिए ये तीन डबल क्रोशिया छोड़ के बाकी के ये जो दस डबल क्रोशिया है इनमें हम सिंगल क्रोशिया बनाते हुए जाएंगे। एक हमने चेन बना ली है और यहाँ पर इस तरह से एक, सॉरी ये तीन हो गए, एक हमने चेन बनाई थी और दो हमने बना लिया तीन। और फिर से बनाएंगे चार पाँच छः सात आठ नौ देखिए ये दस हो गया हमारा। अब हमें इसमें जाना है तो यहाँ पर हम स्लीव स्टिच करेंगे, यहाँ पर हम सिंगल क्रोशिया नहीं करेंगे। और ये हमने यहाँ पर स्लीव स्टिच किया। अब हम यहाँ पर तीन चेन बनाएंगे, एक दो तीन, और यहाँ पर हम डबल क्रोशिया दो बना लिया, एक और बनाएंगे। ये टोटल हमने तीन बनाई है। और देखिए ये हमारी आर्म होल की कटिंग हो गई है इस तरह से। अब हम यहाँ पर बनाएंगे, अब फिर से हम वी का पैटर्न बनाएंगे। तीन चेन बनाई है, धागा लेंगे और यहाँ पर हम डबल क्रोशिया बनाएंगे। फिर से दो चेन लेंगे और यहाँ पर हम डबल क्रोशिया, एक दो तीन, और फिर हम यहाँ पर डबल क्रोशिया, ये तीन है तो तीन बना लेंगे। देखिए इस तरह इस तरह से बनाते हुए रो कंप्लीट करेंगे। देखिए हम यहाँ पर आ गए हैं, दूसरी साइड में है, तीन हमने चेन बनाई है। अब हम यहाँ पर तीन डबल क्रोशिया बनाएंगे, एक दो एक और बनाएंगे। तो ये हमने टोटल तीन बनाई है। अब हम ये जो दस डबल क्रोशिया है इन्हें हम छोड़ देंगे और यहाँ पर हम तीन चेन बनाएंगे और टर्न करेंगे। और अब हम यहाँ पर ये जो दो डबल क्रोशिया बचा हुआ है इन्हें बनाएंगे, ये दो और एक ये तीन, ये इस तरह से तीन हो गया है। अब हमें यहाँ पर कोई भी चेन नहीं लेनी है। इस डबल क्रोशिया के ऊपर हम सात बार डबल क्रोशिया सॉरी सात बार धागा लेंगे, एक दो तीन चार पाँच छः सात, सात बार धागा लिया है। अब हम इन्हें दो दो करके बनाएंगे। दो बनाया, फिर से दो बार बनाया, फिर दो बनाया, फिर से दो बार बनाया और ये दो बनाया। अब हम यहाँ पर तीन डबल क्रोशिया बनाएंगे, एक दो तीन, एक चेन लेंगे और फिर से हम एक दो तीन। अब हम यहाँ पर बनाएंगे एक दो तीन चार पाँच छ सात, दो दो बार बनाकर कंप्लीट करेंगे। एक दो तीन चार पाँच छ और एक ये सात। अब फिर से तीन डबल क्रोशिया बनाएंगे। तो इसी तरह से बनाते हुए हम ये रो कंप्लीट करेंगे। देखिए इस तरह से। देखिए अब हम इसमें कोई भी कम नहीं करेंगे और ना ही कुछ बढ़ाएंगे। सिंपल ऐसे ही हम ये एक दो तीन चार पाँच छः सात, सात पैटर्न है हमारे। यहाँ तक हम बनाते हुए बार बार अपनी रो रिपीट करते रहेंगे। सिर्फ ये दो ही रो हमें रिपीट करनी है, एक में हम वी बनाएंगे, एक में हम ये butterfly बनाएंगे। तो बनाते हुए हम इसकी लेंथ कंप्लीट कर लेंगे और लेंथ कंप्लीट करने के बाद फिर आपको आगे इसका लुक दिखाएंगे कि ये बनकर कैसा आया है। तो बना लेते हैं।
देखिए आर्म होल की लंबाई हमारी बनकर कंप्लीट हो चुकी है और इसमें देखिए हमने यहाँ पर एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ आठ पैटर्न डालकर हमने इसकी ये लेंथ कंप्लीट की है। और टोटल रो काउंट करेंगे तो यहाँ पर हमने ये सोलह बनाई है और सोलह बनाने पर हमारी ये लेंथ कंप्लीट हो चुकी है। और देखिए इसका बनने के बाद इसका लुक कुछ इस तरह से आया है और यहाँ पर देखिए इस तरह से ये हमारी लेंथ बनी है। कितनी प्यारी हमारा ये पैटर्न बनकर आया है। उम्मीद है फ्रेंड्स आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई होगी। मेरी वीडियो पसंद आए तो मेरी वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.